चार साल के बच्चे को बचाने के चक्कर में खुद बुरी तरह से घायल हुए रॉमेन पावेल। उनकी इस हरकत ने जीता करोडो फैंस का दिल। दरसल साथ अफ्रिका के खिलाब T20 मुकाबले में जब क्विंटन डी कॉक ने शॉट मारा तब रॉमेन पावेल बॉल को पकड़ने के लिए बाउंडरी लाइन की तरह भागे। तब ही एक चार साल का बच्चा उनके सामने आ गया। जिसे बचाने के चक्कर में खुद LED राइट को पारक और जाली से टकरा गए।